हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? Welcome back to my channel Gyan under the sky guts. तो स्टूडेंट्स, प्रीवियस वीडियो हमने डिस्कस करा था कॉम्बिनेशन ऑफ resistors, कि अगर हमारे सर्किट में एक से ज़्यादा resistors हैं तो हम उन्हें कैसे कंबाइन करें। तो हमने देखा कि दो टाइप्स होते हैं उन्हें कंबाइन करने के, एक सीरीज में और एक पैरेलल में। कि सीरीज में अगर ज्वाइन कर रहे हैं हम अपने resistors को कैसे ज्वाइन करते हैं, एक के बाद एक ज्वाइन करते हैं, वन आफ्टर वन, और पैरेलल में एक दूसरे के पैरेलल ज्वाइन करते हैं। फिर हमने कुछ इनके ऊपर डेरिवेशन देखी थी, सीरीज में किस टाइप से डेरिवेशन थी और पैरेलल में किस टाइप से डेरिवेशन थी। तो एक फॉर्मूला निकल के आया था जिसमें हमें निकालना था इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस या फिर टोटल रेजिस्टेंस। एक नाम होता है, या तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस बोल सकते हैं या टोटल रेजिस्टेंस। तो आज हम देखेंगे, numericals डिस्कस करेंगे कॉम्बिनेशन ऑफ resistors के ऊपर, किस टाइप से हम फॉर्मुलेज यूज कर रहे हैं इनमें, कैसे हमें इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस की वैल्यू निकालनी, कैसे करंट की वैल्यू निकालनी और कैसे पोटेंशियल डिफरेंस की वैल्यू निकालनी। तो आज हम numericals डिस्कस करेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। तो प्लीज़ मेरे साथ वीडियो में स्टार्टिंग से लेकर और एंड तक बने रहें। तो टाइम वेस्ट नहीं करते हुए हम सबसे पहला न्यूमेरिकल देखते हैं, फर्स्ट न्यूमेरिकल देखते हैं क्या कह रहा है वो। तो there are three resistors joined in series in a system having resistance equal to 10 ohm, 20 ohm and 30 ohm. तो मुझे तीन resistors दे रखे हैं उसने, कैसे हैं वो, कैसे कंबाइंड है, सीरीज में कंबाइंड है, और तीनों का रेजिस्टेंस गिवन है मुझे 10 ओम, 20 ओम और 30 ओम। और साथ में ही मुझे किस चीज़ की वैल्यू दी हुई है, मुझे पोटेंशियल डिफरेंस की वैल्यू दी हुई है पूरे सर्किट की, कितनी, 240 volt. And what we have to find out, we have to find out the total resistance और इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। मैंने वीडियो में भी बताया था, प्रीवियस वीडियो में बताया था, या तो टोटल रेजिस्टेंस या फिर इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, इन दोनों में से हम कोई सी भी एक टर्म यूज कर सकते हैं। So what we have to find out, total resistance, और you can say that equivalent resistance we have to find out. And we also have to find out the current, current निकालना है। स्टूडेंट्स, मैंने आपको एक चीज और बताई थी, अगर मेरे पास में series combination है तो मैंने बताया था कितने भी रेजिस्टेंस हो, हर रेजिस्टेंस के अक्रॉस जो करंट फ्लो होगा वो सेम होगा जितना पूरे सर्किट में हो रहा है, ठीक है स्टूडेंट्स। लेकिन जितने रेजिस्टेंस हैं, हर रेजिस्टेंस के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस की जो वैल्यू है वो अलग-अलग हो जाएगी। लेकिन पैरेलल में इसका जस्ट अपोजिट था। पैरेलल में क्या था, जितने भी रेजिस्टेंस है हर रेजिस्टेंस के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस की वैल्यू सेम थी। क्या चीज़ डिफरेंट हो रही थी, करंट डिफरेंट हो रहा था, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इस क्वेश्चन में मुझे क्या निकालना है, इस क्वेश्चन में मुझे करंट निकालना है और साथ के साथ इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस या टोटल रेजिस्टेंस निकालना है। तो सबसे पहले अगर न्यूमेरिकल सॉल्व करना है तो हमें डायग्राम बनाना है, ठीक है स्टूडेंट। डायग्राम बनाने से ही हमारा क्वेश्चन बहुत ईजी हो जाता है। तो सबसे पहले हम डायग्राम बना लेते हैं।
ये फर्स्ट रेजिस्टेंस, सीरीज है तो एक के बाद एक, ये सेकंड रेजिस्टेंस और ये थर्ड रेजिस्टेंस। ठीक है स्टूडेंट्स, इसकी वैल्यू दी हुई है मुझे टेन ओम, इसकी ट्वेंटी ओम और इसकी थर्टी ओम। साथ में ही मुझे पॉजिटिव टर्मिनल, ये नेगेटिव टर्मिनल, पोटेंशियल डिफरेंस की वैल्यू दी हुई है टू फोर्टी वोल्ट। ठीक है स्टूडेंट्स, ये मेरा सर्किट बन गया है और मुझे करंट की वैल्यू निकालनी है, तो मुझे करंट की वैल्यू पता नहीं है, तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, एरो लगा दूंगा आई। करंट कहाँ से कहाँ फ्लो होता है, पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल की तरफ, ये आई फ्लो हो रहा है, इसकी वैल्यू मुझे निकालनी है इस करंट की। ये मेरा सर्किट डायग्राम कंप्लीट हो गया। ठीक है स्टूडेंट्स, अब नेक्स्ट क्या करा करो, आप गिवन लिखा करो, क्या क्या चीज़ गिवन है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो गिवन क्या क्या है मेरे पास में, गिवन मुझे आर वन गिवन है कितना, टेन ओम, आर टू गिवन है कितना, ट्वेंटी ओम, और आर थ्री गिवन है मेरे पास में कितना, थर्टी ओम। तीन रेजिस्टेंस है, तो R one, R two, R three मान लिए मैंने, और साथ के साथ पोटेंशियल डिफरेंस गिवन है कितना, टू फोर्टी वोल्ट, ये मेरे पास में गिवन आ गया। अब स्टूडेंट्स हमने ये पढ़ा है कि series combination के लिए अगर हमें इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना है तो क्या फॉर्मूला होता है, R equivalent equals to R equivalent बोलो या आर टोटल, बात एक है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो R one plus R two plus R three. ठीक है स्टूडेंट, तो आर इक्विवेलेंट यहाँ से निकाल लूंगा मैं, कितना आ जाएगा, टेन ओम, आर वन की वैल्यू पुट कर दी, आर टू की वैल्यू कितनी है ट्वेंटी ओम, और आर थ्री की वैल्यू कितनी है थर्टी ओम। तो मेरे पास में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आ गया, कितना आ गया, ten plus twenty plus thirty plus thirty sixty ohm. तो मेरे पास में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस की वैल्यू आ गई सिक्सटी ओम। ठीक है स्टूडेंट्स, अब मुझे क्या निकालना है, मुझे निकालना है करंट। ठीक है स्टूडेंट्स, करंट तो ओम्स लॉ से पता है मुझे फॉर्मूला, फ्रॉम ओम्स लॉ लिख दूंगा, फ्रॉम ओम्स लॉ। तो मुझे पता है V is equals to I into R. अब ये जो आर है ये पूरे सर्किट का आर है, रेजिस्टेंस जो है पूरे सर्किट का है, यानी कि इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, क्योंकि आई मुझे पूरे सर्किट के लिए निकालना है। तो यहाँ से जो मेरे पास में वैल्यू आएगी वो आएगी I equals to V upon R equivalent. तो मैं वैल्यूज पुट कर दूंगा, वी की वैल्यू है 240 वोल्ट और आर इक्विवेलेंट की कितनी वैल्यू आई 60। ठीक है स्टूडेंट्स, तो सिक्स जीरो ज़ा जीरो और सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, तो आई की वैल्यू मेरे पास में आई फोर एम्पियर, यानी कि करंट कितना आ रहा है, करंट की जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है फोर एम्पियर।
ठीक है स्टूडेंट्स, तो हमें यही चीज़ निकालनी थी। तो जब भी आप न्यूमेरिकल सॉल्व करें सबसे पहले डायग्राम बनाया करें, you have to make the diagram, clear हो जाती हैं चीज़ें। फिर गिवन लिखिए, फिर फॉर्मुलेशन लगाइए, फॉर्मूलाज में वैल्यू पुट करिए। सीरीज है तो सीरीज वाला फॉर्मूला लगाइए, पैरेलल है तो पैरेलल वाला फॉर्मूला लगाइए। ठीक है स्टूडेंट्स, इस टाइप से हमें न्यूमेरिकल करनी है। नेक्स्ट न्यूमेरिकल देखते हैं। नेक्स्ट न्यूमेरिकल क्या कहता है, तो नेक्स्ट न्यूमेरिकल है, there are two electric lamps M and N which are joined in a series having resistance equal to 15.2 ohm and 20 ohm respectively. तो दो लैंप दी हुई है, दोनों लैंप का जो रेजिस्टेंस है वो कितना दिया हुआ है, 15.2 ओम और 20 ओम, यानी कि लैंप एम का जो रेजिस्टेंस है वो 15.2 है और लैंप एन का जो रेजिस्टेंस है वो है 20 ओम। साथ में ही पोटेंशियल डिफरेंस दे रखा है, कितना दे रखा है, 220 वोल्ट। और क्या निकालना है, टोटल रेजिस्टेंस और करंट निकालना है। और साथ के साथ अब उसने क्या दिया है, पोटेंशियल डिफरेंस भी निकालना है हर लैंप के अक्रॉस। अब ये चीज़ मैं आपको पिछले क्वेश्चन में भी बताई थी, series combination है तो हर रेजिस्टेंस के अक्रॉस करंट की वैल्यू सेम रहेगी, लेकिन क्या चीज़ डिफरेंट रहती है, पोटेंशियल डिफरेंस डिफरेंट रहता है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इसीलिए उसने यहाँ पर हर लैंप के अक्रॉस, हर रेजिस्टेंस के अक्रॉस क्या निकालने को कह दिया है, potential difference. Now numerical solve करते हैं। सबसे पहले हमें क्या बनाना है, सबसे पहले हमें डायग्राम बनाना है। ठीक है स्टूडेंट्स, डायग्राम बना लेते हैं। तो दो रेजिस्टेंस दिए हुए हैं, ये मेरे पास में पोटेंशियल डिफरेंस, ये की, ये मैंने डायग्राम बना लिया। ठीक है स्टूडेंट्स, ये एम लैंप और ये एन, इसके अक्रॉस 15.2 ओम रेजिस्टेंस है और इसके अक्रॉस 20 ओम है। और यहाँ पर पॉजिटिव टर्मिनल, ये नेगेटिव टर्मिनल और ये 220 वोल्ट। ठीक है स्टूडेंट्स, आई मुझे निकालना है तो मैं आई को एरो के साथ रिप्रेजेंट ऐसे कर दूंगा, पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल की तरफ जा रहा है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब क्या लिखना है मुझे, अब गिवन पर्टिकुलर्स। तो गिवन क्या क्या है, रेजिस्टेंस, दोनों रेजिस्टेंस गिवन है, यानी कि आर एम के अक्रॉस जो रेजिस्टेंस है वो मैंने आर एम से डिनोट कर लिया। कितना गिवन है, 15.2 ओम, और आर एन कितना है, 20 ओम। साथ के साथ पोटेंशियल डिफरेंस कितना दे रखा है, 220 वोल्ट। ठीक है स्टूडेंट्स, ये गिवन है। अब सबसे पहला काम वही सीरीज में दे रखी हैं चीज़ें, तो सीरीज के लिए मेरे पास में जो फॉर्मूला आता है वो आता है आर इक्विवेलेंट निकालना है टोटल रेजिस्टेंस, तो आर एम दोनों को जोड़ दूंगा मैं प्लस आर एन। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आर इक्विवेलेंट कितना आ जाएगा मेरे पास में, 15.2 प्लस 20 ओम, तो आर इक्विवेलेंट कितना आ जाएगा, thirty five point two ohm. ये मेरे पास में आर इक्विवेलेंट आ चुका है थर्टी फाइव पॉइंट टू ओम। ठीक है स्टूडेंट्स, ये टोटल रेजिस्टेंस या इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस की वैल्यू आ गई। अब मुझे पता है फ्रॉम ओम्स लॉ करंट की वैल्यू निकालनी है। ओम्स लॉ से मुझे फॉर्मूला पता है क्या होता है, V is equals to I into R. पूरे सर्किट के लिए करंट निकालना है तो कौन सा रेजिस्टेंस लूंगा, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस लूंगा। तो I की वैल्यू क्या आ जाएगी, V अपॉन आर इक्विवेलेंट। तो V कितना है, 220 डिवाइडेड बाय आर इक्विवेलेंट 35.2, कितना है 35.2। तो यहाँ से जो मेरी करंट की वैल्यू आएगी वो नियरली अराउंड 6.25 एम्पेयर आएगी। तो मेरे पास में करंट भी आ गया, करंट की वैल्यू आ गई 6.25 एम्पियर। अब मुझे क्या निकालना है, मुझे निकालना है potential difference across M and N, यानी कि इन दोनों रेजिस्टेंस के अक्रॉस मुझे पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है। तो मैं कैसे निकालूंगा, तो सबसे पहले मैं बात कर लूँ resistance potential difference across lamp M. तो फॉर्मूला मुझे पता है, फॉर्मूला क्या होता है, V equals to I into R. अब किस लैंप के अक्रॉस मुझे पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है, मुझे निकालना है एम लैंप के अक्रॉस। तो रेजिस्टेंस कितना लूंगा, मैं लूंगा 15.2, 15.2, और यहाँ पर मैं वी एम लिख दूं, यहाँ पर आर एम लेना मुझे। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आई की वैल्यू कितनी आई है, आई की वैल्यू आई है 6.25, 6.25 और आर एम कितना है मेरे पास में, आर एम जो है मेरे पास में 15.2। ठीक है स्टूडेंट्स, पता है ना क्यों, क्योंकि एम लैम्प के अक्रॉस निकालना और एम लैम्प का रेजिस्टेंस कितना है 15.2। तो वी एम की जो वैल्यू आ जाएगी वो नियरली अराउंड 95 वोल्ट आ जाएगी। ठीक है स्टूडेंट्स, तो मेरे पास में पोटेंशियल डिफरेंस भी आ गया। अब मुझे क्या निकालना है, potential difference across lamp N. तो फिर वही V N equals to I into R N. तो कितना आई मेरे पास में 6.25, आर एन की वैल्यू क्यों ली, क्योंकि मुझे इसके अक्रॉस निकालना है, कितना है 20 ओम। ठीक है स्टूडेंट्स, तो वी एन की जो वैल्यू आ रही है वो मेरे पास में आ रही है 6.25 इंटू ट्वेंटी, मैं सॉल्व कर लूँगा तो मेरे पास में जो वैल्यू आएगी वो आएगी 125 वोल्ट, 125 वोल्ट। ठीक है स्टूडेंट्स, तो मेरे पास में वी एन भी आ गया। अब अगर आपको चेक करना है कि आंसर सही है या गलत है तो आप इन दोनों पोटेंशियल डिफरेंस को जोड़ दो और जोड़ने के बाद में कितना आना चाहिए, जोड़ने के बाद में 220 वोल्ट आना चाहिए। तो अगर मैं चेक करूं वी टोटल मेरा कितना आना चाहिए, वी टोटल क्या है मेरा, V M plus V N. ठीक है students, V M plus V N, तो कितना आना चाहिए वी टोटल मेरा 220 वोल्ट। देखते हैं आ रहा है या नहीं आ रहा, 95 प्लस 125 ऐड कर दीजिए, वी टोटल मेरा कितना आ रहा है 220 वोल्ट आ रहा है। यानी कि मेरे ये जो वैल्यूज आई हैं पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस एम और एन के अक्रॉस वो सही है। ठीक है स्टूडेंट, इस तरीके से हमें numericals करने हैं। नेक्स्ट न्यूमेरिकल देखते हैं। नेक्स्ट न्यूमेरिकल क्या है, ये रब कर देता हूँ मैं।
नेक्स्ट न्यूमेरिकल देखते हैं। अब उसने पाँच रेजिस्टेंस दे दिए हैं, पाँच इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस दे दिए हैं और उनके रेजिस्टेंस दे रखे हैं मुझे। ठीक है स्टूडेंट्स, क्या दे रखा है? रेजिस्टेंस दे रखे हैं। कितना कितना? 40 ओम, 5 ओम, 8 ओम, 20 ओम और 10 ओम। और हर रेजिस्टेंस को उसने कैसे ज्वाइन कर रखा है? उसने पैरेलल में ज्वाइन कर रखा है। और क्या निकालना है? करंट निकालना है पूरे सर्किट का। ठीक है स्टूडेंट्स, तो कैसे करेंगे? सबसे पहले डायग्राम बनाना है आपको। डायग्राम इस बार थोड़ा सा डिफरेंट होगा, तो कैसे बनाएँगे डायग्राम? पाँच रेजिस्टेंस दिए हुए हैं पैरेलल में, तो पहला ये हो गया, सेकंड ये हो गया, ठीक है स्टूडेंट्स पैरेलल में, थर्ड ये हो गया, एक दूसरे के पैरेलल है, फोर्थ ये हो गया, ठीक है स्टूडेंट्स, और फिफ्थ ये हो गया। और कितनी कितनी वैल्यूज दी हैं? ये 40 ओम, 5 ओम, ये 8 ओम, 20 ओम और 10 ओम। ये डायग्राम बन चुका है। अब हमें क्या लिखना है स्टूडेंट्स? गिवन लिखना है। और सब कैसे हैं? देखो पैरेलल में गिवन, तो आर वन कितना है? 40 ओम, आर टू कितना है? 5 ओम, आर थ्री कितना है? 8 ओम, आर फोर कितना है? 20 ओम, और आर फाइव की वैल्यू कितनी है? 10 ओम। ठीक है स्टूडेंट्स, और पोटेंशियल डिफरेंस दिया हुआ है, वी की वैल्यू दी हुई है 240 वोल्ट। मुझे क्या निकालना है? आई की वैल्यू निकालनी है, आई की वैल्यू निकालनी है यानी कि करंट निकालना है टू फाइंड। तो हम पढ़ चुके हैं पैरेलल के लिए, हम पढ़ चुके हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। पैरेलल के लिए क्या फॉर्मुलेशन होता है? पैरेलल के लिए अगर मैं बात करूं फॉर पैरेलल, तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालने के लिए अगर मुझे करंट निकालना है तो सबसे पहले इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना पड़ेगा। तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालने के लिए मैं ये फॉर्मूला यूज करता हूँ, one upon R equivalent, one upon R one plus one upon R two plus one upon R three plus one upon R four plus one upon R five. ठीक है स्टूडेंट्स, ये मेरा फॉर्मूला आ गया। तो वन अपॉन आर इक्विवेलेंट निकालना है मुझे, तो वन अपॉन आर वन कितना है? One upon forty plus one upon five plus one upon eight plus one upon twenty plus one upon ten. ठीक है, तो वन अपॉन आर इक्विवेलेंट क्या आ जाएगा मेरे पास में? तो अगर मैं इनका एलसीएम ले लूँ तो नीचे एलसीएम कितना बन रहा है? ये बन रहा है फोर्टी। तो मेरे पास में आ जाएगा one plus eight plus five plus two plus four. ठीक है स्टूडेंट्स, तो मेरे पास में वन अपॉन आर इक्विवेलेंट की जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है स्टूडेंट्स।
One plus eight nine plus five fourteen plus sixteen plus four twenty upon forty. Zero से ज़ीरो तो ये मेरे पास में आ रही है टू अपॉन फोर यानी कि वन अपॉन टू। तो आर इक्विवेलेंट की जो वैल्यू आ गई मेरे पास में, वो आई है टू ओम। यहाँ से मैंने आर इक्विवेलेंट निकाल लिया है। और एक चीज़ और बताई थी, अगर हमें चेक करना है कि हमारा टोटल रेजिस्टेंस सही आ रहा है या गलत आ रहा है पैरेलल के केस में, तो ये जो आया है टू ओम, इसकी वैल्यू इन जितने भी रेजिस्टेंस है उनसे कम होनी चाहिए। तो देखो टू ओम की वैल्यू इन सबसे कम है, तो मेरा आंसर सही है। अब मुझे क्या निकालना है, करंट निकालना है। ठीक है स्टूडेंट्स, करंट निकालने के लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पर स्पेस का मैं तो यहाँ कर देता हूँ। तो करंट निकालने के लिए मुझे पता है फॉर्मूला क्या है, I is equals to V upon R equivalent. पूरे सर्किट का करंट निकालना है तो मैं क्या करूँगा, I is equals to V की वैल्यू कितनी है स्टूडेंट्स, V की वैल्यू है 240 और आर इक्विवेलेंट की वैल्यू कितनी आई है 2। तो मेरे पास में जो करंट आ रहा है पूरे सर्किट का वो आ रहा है I equals to one twenty ampere. ठीक है स्टूडेंट्स, यानी कि I की जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है 120 एम्पियर। इस तरीके से हमें पैरेलल में सॉल्व करना है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो डिफरेंस समझ में आया कैसे पैरेलल में को सॉल्व करना है और कैसे सीरीज में सॉल्व करना है। नेक्स्ट न्यूमेरिकल देखते हैं। नेक्स्ट न्यूमेरिकल है, अब स्टूडेंट्स इसमें दिया है what is the equivalent resistance between points A and B, यानी कि इन दो पॉइंट्स के बीच में हमें इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना है। तो अब देखिए डायग्राम देखिए, ये डायग्राम से हमें समझना है, इस टाइप के क्वेश्चंस आ जाते हैं। तो ये तीन सीरीज में है और ये तीन इसके पैरेलल में और ये भी पैरेलल में, तो स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करना होता है इसमें। ठीक है स्टूडेंट्स, कैसे सॉल्व करेंगे, सबसे पहले इसे सॉल्व कर लेंगे, इस वाले को। तो अगर मैं इसे सॉल्व करूं तो मेरे पास में इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना आएगा, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस अगर इसकी बात करूं तो मेरे पास में इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना आ जाएगा, twenty ohm plus twenty ohm plus twenty ohm. तो मेरे पास में इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना आ गया, सिक्सटी ओम आ गया स्टूडेंट्स। ठीक है स्टूडेंट्स, यानी कि इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस मेरे पास में सिक्सटी ओम, क्योंकि तीनों सीरीज में थे। अब स्टेप बाय स्टेप हमें डायग्राम बनाना है, कैसे डायग्राम बनाएंगे। अब मैंने इसे सॉल्व कर लिया तो एक रेजिस्टेंस आ गया मेरा, कितना आया मेरे पास में वो एक रेजिस्टेंस, ये दो लग रहे हैं मेरे पास में और फिर एक और लग रहा है, ये ये एक और लग रहा है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये मेरे पास में जो वैल्यू आई है ये सिक्सटी ओम आ गया है मेरा, और ये कितना है टेन, और ये भी टेन, और ये कितना है थर्टी ओम। अब मैं इन दोनों को सॉल्व कर लूँगा, ये दोनों कैसे हैं सीरीज में। ठीक है स्टूडेंट्स, अब इन दोनों को सॉल्व कर लूँगा, इस वाले को, किस वाले को, इस वाले को, टेन ओम और टेन ओम वाले को, ये दोनों को एक बना दूंगा। तो इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकाल लूँगा, कितना आ जाएगा टेन प्लस टेन, कितना आ गया स्टूडेंट्स ट्वेंटी ओम। ठीक है स्टूडेंट्स, अब मुझे फिर से डायग्राम बनाना है, कैसे बनाऊंगा मैं डायग्राम। अब देखिए ये दो जो थे वो एक में कंबाइन हो गए, देख रहे हैं आप, एक में कंबाइन हो गए। अब ये तीनों पैरेलल में आ चुके हैं। ये कितना था? सिक्सटी ओम था, ये मैंने निकाल लिया, अब कितना है? ट्वेंटी ओम, और ये कितना आ गया? थर्टी ओम। अब मुझे कौन सा फॉर्मूला लगाना है स्टूडेंट्स? मुझे लगाना है पैरेलल का फॉर्मूला। ठीक है स्टूडेंट्स, अब क्या करूँगा मैं, अब पैरेलल का फॉर्मूला इन तीनों को सॉल्व करने के लिए पैरेलल में one upon R equivalent equals to one upon R one plus R one R two मत लिखिए, सीधे डायरेक्ट कर दीजिए। तो one upon sixty plus one upon twenty plus one upon thirty. ठीक है स्टूडेंट्स, यहाँ पर सॉल्व कर देता हूँ। तो one upon R equivalent equals to कितना आया, एलसीएम ले लूँ मैं, एलसीएम आ गया मेरे पास में सिक्सटी। ठीक है स्टूडेंट्स, तो सिक्सटी एलसीएम, यहाँ पर कितना आ जाएगा मेरे पास में वन प्लस यहाँ पर थ्री और यहाँ पर टू, तो one upon R equivalent equals to कितना आ गया, one plus three four plus two six, तो सिक्स अपॉन सिक्सटी, जो कि मेरा इक्वल है वन अपॉन टेन के। तो वन अपॉन आर इक्वलेंट मेरे पास में आया वन अपॉन टेन, तो यहाँ से मेरे पास में आर इक्वलेंट की वैल्यू निकल के आ गई, वो आई है टेन ओम, यानी कि ये फाइनल अब पूरा सॉल्व हो चुका है, ये पूरा सॉल्व हो चुका है। तो मेरा आंसर इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस ए और बी के बीच में कितना आ रहा है, टेन ओम, ये फाइनल आंसर है। तो सबसे पहले हमने क्या काम करा, इन तीन को, ये जो तीन थे इन तीन को मैंने एक बना लिया, यानी कि इनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकाल लिया। कितना आया था इनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, सिक्सटी। फिर हमारा ये डायग्राम बना, फिर मैंने इन दो को सॉल्व कर लिया, कितना आया मेरे पास में ट्वेंटी। अब ये तीनों पैरेलल में है, तो मैंने पैरेलल वाला फॉर्मूला लगाया, ये वाला फॉर्मूला लगाया। ठीक है स्टूडेंट्स, मेरा इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस अब जो ए और बी के बीच में आ रहा है, ये बिटवीन ए एंड बी कितना आ रहा है, टेन ओम आ रहा है। ठीक है स्टूडेंट्स, कितना आ रहा है, टेन ओम। तो इस तरीके से हमें न्यूमेरिकल सॉल्व करने हैं सीरीज और पैरेलल के। तो स्टूडेंट्स प्रैक्टिस करिए इन numericals की, आगे नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे, नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे। तो आज की वीडियो आशा करता हूँ आपको पसंद आई होगी। प्लीज़ इनके ऊपर प्रैक्टिस करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ। आज के लिए इतना ही। Thank you students.